हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? तो अपन ने पांच टाइप नाउन के कर लिए थे पहले क्लास में, प्रॉपर, कॉमन, कलेक्टिव, मटेरियल और एब्स्ट्रैक्ट। अब आज की क्लास में अपन को करना है सिंगुलर और प्लूरल नाउन्स, यही देखेंगे अपन आज। तो जल्दी से देखते हैं singular and plural nouns. Simple, singular, single, ठीक है, जो आप सुने होंगे सिंगल हूं मैं भाई, मैं सिंगल हूं, ठीक है। तो सिंगल मतलब एक अकेला, ठीक है। It is a noun if the noun is just one in number, number में अगर वो सिर्फ एक ही हो, नंबर की बात करेंगे अपन, तो अपन उसको क्या बोलेंगे, सिंगुलर। और it is singular and if it is more than one, one से ज्यादा, two, three, four, five, hundred, thousand, lakh, ten lakh, twenty lakh, कितना भी हो उसको अपन बोलेंगे प्लूरल। क्लियर? बहुत सिंपल है, नाम से समझ में आ रहा है। सिंगुलर, सिंगल, सिंगल वर्ड, एक सिंगल, वन की बात कर रही है, वन इन क्वांटिटी, तो सिंगुलर, और वन से ज्यादा तो प्लूरल नाउन। चमक गया, नाम से ही चमक रहा है बच्चों, ये चमक गया ना सबको दिमाग में चमक गया, मतलब लाइट जल गई ना, बत्ती जल गई, यहाँ समझ में आ गया सब कुछ, ठीक है। देखो तो एग्जाम्पल, जैसे अगर एक काऊ, एक गाय है तो अपन क्या बोलेंगे, काऊ, लेकिन बहुत सारे हो गए तो काउज। तो आपको समझ में आ गया सर एस लगाना है, ये इतना सिंपल नहीं है, सब में एस लगाने से काम नहीं चलेगा। अभी बहुत सारे एग्जांपल करके बताऊंगा और वो सारे आपको ध्यान होने चाहिए, ठीक है, जितने बताऊंगा जितने। तो काऊ का काउज हो गया, बहुत सारे काऊ है तो काउज। एक बॉय, भैया एक अकेला लड़का है, भैया एक अकेले आप हो तो बॉय, बहुत सारे हैं ग्रुप में आप खड़े हो तो बॉयज, ठीक है, बहुत सारे तो बॉयज लगा दिया, तो सिंगुलर एंड प्लूरल। सेम वैसे ही प्लेस, किसी एक पर्टिकुलर प्लेस की बात कर रहे हो, प्लेसेस, बहुत सारी जगहों की बात कर रहे हो तो प्लेसेस, यस ई था तो खाली एस जुड़ गया। तो आप बोलोगे सर इन तीनों में तो सिर्फ एस जुड़ गया, क्या खाली एस जुड़ता है? नहीं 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 भैया, कई बार तो नाम चेंज हो जाता है, कई बार I S जुड़ जाता है, ठीक है, वी एस जुड़ जाता है, कई बार कई बार ई एस जुड़ता है। तो कब कहां क्या जुड़ेगा ये आपको धीरे धीरे practice से पता चलेगा। लेकिन फिर भी मैं आपको एक जनरल आइडिया दूंगा कि देखो जनरली ऐसा हो तो ये जुड़ेगा, जनरली ऐसा हो तो ये, बट कंपलसरी कहीं पर भी कुछ भी नहीं है, कुछ भी हो सकता है कहीं पर भी, ठीक है। तो वो आपको ध्यान होना चाहिए कि मतलब भाई देख देख के अच्छा यहाँ पर ये होता है, यहाँ पर ये होता है, तो धीरे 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 practice बनती है, ठीक है, एक दिन का काम नहीं है, it takes time. Are you getting my point? चलो तो जैसे अब सिंगुलर वर्ड्स मैंने यहाँ पर ऑलरेडी लिखे हुए हैं और प्लूरल मैं आपके सामने यहाँ पर लिखूंगा, ठीक है, आपको बताते हुए कि जनरली देखो इसका ऐसा होता है लेकिन एक्सेप्शन, ये ऐसा होता है जनरली लेकिन एक्सेप्शन। तो बनाना, केला एक है और बहुत सारे हैं भाई, मेरे को बनाना बहुत पसंद है, ठीक है, मैं बहुत सारे बनानास खा जा, खा जाता हूँ, तो बनानाज एस लग जाएगा यहाँ पर, तो सिंपल एस जुड़ जाएगा और हो जाएगा बनानाज। बनाना, मिनियन मूवी देखिएगा, उसमें बोलते हैं ना ऐसे लोग बनाना। चलो तो बनाना था तो बनानाज एस लगा के काम चल गया। बुक, बुक्स, बहुत सारी बुक हैं भैया, एस लगा के काम चल गया। स्टूडेंट, एक स्टूडेंट है मेरा भैया, बहुत अच्छा स्टूडेंट है, एक पर्टिकुलर के बात, बारे, बारे में बात कर रहा हूँ, क्या नोट्स बनाता है, गजब के नोट्स बनाता है, है कि नहीं? तो मैं एक पर्टिकुलर स्टूडेंट की बात कर रहा हूं, तो स्टूडेंट, स्टूडेंट्स आर ओबीडिएंट, मेरे जितने भी स्टूडेंट्स है सबकी बात करूंगा तो मैं क्या लगाऊंगा, एस, एस लगा के काम चल जाएगा, स्टूडेंट्स Are obedient, मेरी सारी बात मानते हैं, मानते हो ना सारे के सारे कैडेट्स, पक्का? चलो नाउ पेन, एक पर्टिकुलर पेन की बात कर रहे हैं, बहुत सारे मेरे पास तो भैया एकदम इकट्ठा है, कई लोगों का बॉक्स पूरा भरा रहता है, पेन ही पेन, पेन ही पेन, कोई नहीं लाया ले भाई, नहीं लाया ले भाई। तो pens, P E N S, horse, horses, S लगाए काम चल गया। देखो ये सब में तो एस लगाए काम चल गया, ट्री में भी trees, T R double E S, S लगाए काम चल गया। Bamboo, bamboos, B A M B double O S, S लगाए काम चल गया। स्कूल, स्कूल्स, देखो इन सारे नाम जितने भी थे इन सब में एस लगाए काम चल गया। देखो इन सबके एंड में कहीं पर एस था क्या? नहीं, इनके पूरे के एंड में कहीं पर एस नहीं था। देखो कहीं पर भी एंड में एस नहीं है, है क्या? देखो कहीं पर भी एंड में एस नहीं है, तो अपन ने एस लगाए काम चल गया। अब जनरली पहले से ही एस हो अगर, बस, बस के नाम में ही एस है ना, तो क्या करें? कई बार जब एस रहता है तो हो सकता है तो कुछ चेंज ना करना पड़े। देखो जनरल बात कर रहा हूं मैं, हमेशा ऐसा नहीं कि लास्ट में एस है तो एस जोड़ना है, ना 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 ना, ऐसा गड़बड़ी मत करना, ऐसा मैं नहीं बोला, ऐसा पाप मेरे को मेरे से मत कराना। मैं क्या बोला जनरली कि अगर एस है तो एक और एस लगाओगे तो क्या बच जाएगा, अच्छा नहीं लगेगा, है कि नहीं? तो जब भी लास्ट में एक एस हो तो अब अपन जोड़ते हैं ई एस, बसेस, बस का बसेस, ई एस, ठीक है। जनरली एस के जगह क्या आ जाएगा आपका ई एस, मतलब एस के आगे, जगह नहीं, एस के आगे, ठीक है। तो बस का बसेस, जनरली बात कर रहा हूं, देखो हमेशा ऐसा जरूरी नहीं है, लेकिन जनरली। ग्लास, ग्लास का क्या बन जाएगा आपका ग्लासेस। बंच, बंचेस, देखो यहां पर भी सी एच आ रहा है, एच आ रहा है लास्ट में, तब भी यहां पर क्या बन गया बंचेस। देखो ये सारी चीजें ना धीरे धीरे आपको प्रैक्टिस होंगी, धीरे धीरे आपको सारी की सारी चीजें प्रैक्टिस होंगी, मैं आपको बताते जा रहा हूं। Bush, bushes, boxes, box, boxes, mango, mangoes, ES, तो इन सब में ईएस जुड़ेगा। अब देखो आप जब डेली में बोलते रहोगे ना चीजें तो आपको बोलेगा यार ये याद करने की क्या जरूरत है, ये तो अपने आप आ जाता है। हाँ बॉक्स, बॉक्स तो कुछ नहीं, बॉक्स में ऑलरेडी वो एस वाली फीलिंग आ रही है तो बॉक्स इज ईएस लगेगा, ठीक है। मैंगो, मैंगोज, ठीक है, मैंगोज, एस खाली नहीं लगाओगे, ईएस लगाओगे। आप वर्डिंग देखो ना जब आप प्रोनाउंसिएट कर रहे हो तो कैसा आ रहा है, तो मैंगोज ईएस लगाओगे, ठीक है। तो जनरली अगर ऑलरेडी लास्ट में एस नहीं है तो आप जनरली सिर्फ एस लगा के काम चल जाता है, जनरली, जनरली, जरूरी नहीं है, ये हमेशा रूल नहीं है। और अगर लास्ट में एस है, एच है, इस टाइप से अलग अलग है, तो कई बार प्रोनाउंसिएशन के, आप, के हिसाब से आपको देखना पड़ेगा कि एस लगेगा कि ईएस लगेगा। जैसे बंच, बॉक्स, बॉक्स, बॉक्स में ऑलरेडी एस वाली फील आ रही थी तो अपन ने बॉक्सेस ईएस लगाया प्लूरल के लिए, ओके। तो ये बात आपको धीरे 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 जब आप बार बार पढ़ोगे, बार बार पढ़ोगे तो ऑटोमेटिक अपने दिमाग में आ जाएगी, आपको फील आ जाएगा इस चीज का कि अच्छा कहाँ एस आना है, कहाँ ईएस आना है। सिर्फ इतना ही नहीं, और भी अब देखो जब भी लास्ट में एफ ई आ जाए, एफ ई, तो जनरली क्या होता है, तो इसके जगह एफ ई की जगह क्या आ जाता है, वी एस, वाइफ्स।
V S, F E हटा के V S, life, lives, V S. Are you getting my point? तो वाइफ सिंगल, एक, एक पत्नी है तो वाइफ, बहुत सारी पत्नियाँ हैं तो वाइफ्स, ठीक है नहीं। कृष्ण जी की कितनी थी? सोलह हजार, ठीक है, तो वाइफ्स बोलेंगे वहाँ पर। लाइफ एक, एक जिंदगी है भैया, जी लोग जी भर के, ठीक है, तो लाइफ और बहुत सारी लाइफ, बहुत सारी जिंदगियों के बारे में बात कर रहे हैं, तो L I V S lives, ठीक है। आगे देखो, नाइफ, एफ ई हटा के V S, K N I knives, K N I V S knives, ठीक है। Thief, thieves, T H I E V S, thieves. Self, selves, बोलते हैं ना बहुत सारे सेल्फ्स लगे हुए हैं किसी अलमारी में, सेल्फ की बात करते हैं ना अलमारी में, तो सेल्फ्स बहुत सारे, S C L V S. देखो तो एफ ई जहाँ पर है, एफ है, वहाँ पर तो सब हटा के क्या लग जा रहा है, वी एस, वी एस। तो देखो क्या क्या हो सकता है, मैंने आपको बताया था कि खाली एस लग सकता है, ई एस लग सकता है, वी एस लग सकता है, और प्रूफ, प्रूफ में कुछ नहीं लगेगा, लास्ट में एफ है। देखो एक्सेप्शन आर देयर, हमेशा याद नहीं कर लेना कि एफ है तो हटा के वी एस, प्रूफ्स, प्रूफ्स होगा ये खाली, P R double O F S, proofs, ठीक है। डे, डेज, बहुत सारे डेज को आप क्या बोलते हो, डेज, ये तो आपको पता ही है, एस, खाली एस लगेगा, कुछ भी नहीं। अब लेडी, जब भी लास्ट में वाई हो तो जनरली आई ई एस आ जाता है, ठीक है, जैसे यहाँ पर क्या आता था वी एस, तो जनरली बोल रहा हूँ ना, हमेशा जरूरी नहीं है, तो वाई आ गया, लेडी तो ladies, L A D I E S, baby, babies, B A B, एक है तो बेबी, बहुत सारे बच्चे हैं तो babies, B A B I E S, ठीक है। सिटी, सिटीज, आई ई एस, ठीक है। तो याद रखना सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए क्या क्या हो सकता है, या तो एस लग रहा हो, या ई एस लग रहा हो, या वी एस लग रहा हो, है कि नहीं, या आई एस लग रहा हो। तो प्रोनाउंसिएशन के हिसाब से क्या सुना सुना लग रहा है, क्या आप उसको देख लेना, फील आ जाएगी। जब आप इसको दो बार पढ़ोगे ना, याद करने की जरूरत नहीं। कई लोग बोलेंगे सर हाय रब्बा इतने सारे याद करने हैं, ये चीज फीलिंग के साथ आ जाएगी। आप जब पढ़ोगे ना बार बार उसको, एक दो बार एक दो बार देख लोगे, जब सेंटेंस में यूज करना चालू करोगे तो वो धीरे धीरे सब कुछ फीलिंग में आ जाएगी, ठीक है। चलो नाउ स्टोरी, स्टोरीज, स्टोरी सुनाओ भैया, S T O R I S, आपको तो जरूरी होता है स्टोरी भैया, पढ़ाना लिखाना कम करो, बीच बीच में कहानियाँ सुनाओ सर हमको। चलो किसी दिन कहानी सुनाऊँगा अलग से, ठीक है, कहानी का अलग से एक वीडियो बना दूँगा जिसको देख देना है, बीच बीच में कहानी वानी होने लग चाहिए ना। चलो मैन, अब देखो यहाँ से देखना है, यहाँ से ना नाम ही चेंज हो जाता है पूरा का पूरा, ठीक है क्या। तो देखो जो आपका मैन है एम ए एन, वो क्या चीज में आपका कन्वर्ट हो जाएगा, एम ई एन, अब यहाँ पर देखो एस वेस कुछ नहीं लगा रहे, S E S V S I S कुछ नहीं, यहाँ पर नाम ही चेंज, एम ए एन था, स्पेलिंग ही चेंज हो गई, एम ई एन हो गई, प्लूरल। बहुत सारे मैन की बात करोगे तो एम ई एन यूज करोगे। माउस माइस बन जाता है, एम आई सी ई, बहुत सारे चूहे हैं, चूहों का झुंड है, तो अपन उसको क्या बोल देंगे, mice, M I C E, mice. Women बहुत सारे हैं तो W O M E N वही हो जाएगा। देखो जो यहाँ पर था एम ए एन से एम ई एन, तो वो यहाँ पर चेंज हो जाएगा। टूथ, एक दांत, बहुत सारे हैं तो अपन क्या बोलते हैं, टीथ, शो मी your teeth, बहुत सारे दिखाते हो ना आप, ऐसा तो नहीं एक दिखाऊंगा मैं, तो सारे दांत एक साथ दिखाते हो, तो टीथ क्या बोलते हैं अपन, T double E T H, ठीक है। फुट, एक आपका जो एडी है, और दोनों feet, F double E T. People का चेंज नहीं होगा, पीपल का भैया पीपल एक सिंगल हो, बहुत सारे हो, पीपल तो भैया बोलते हैं ना अपन कि पीपल तो पीपल है, उसको चेंज नहीं होगा, चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल, एक हो एक से ज्यादा हो, पीपल इज पीपल, वो चेंज नहीं होगा। चाइल्ड एक है तो चाइल्ड, और एक से ज्यादा होते हैं तो चिल्ड्रेन, सुना हुआ होगा, देखो ये सारे वर्ड्स आपके सुने हुए होंगे, C H I L D R E N, children. Are you getting my point? तो ये जितने भी मैंने आपको बताया इनको आप दो तीन बार रीड कर लो, याद करने की जरूरत नहीं, आपको समझ में आ जाएगा कहाँ एस लगना है, कहाँ ई एस लगना है, कहाँ वी एस लगना है, कहाँ आई एस लगना है, और कहाँ नाम ही चेंज हो जाता है, ठीक है। ये तो आपको याद रखना पड़ेगा थोड़ा सा, लास्ट के जो है मैन एम ई एन हो जाता है, माउस माइस हो जाता है, वुमेन वुमेन टूथ टीथ, ठीक है, फुट फिट, ये सब आपको याद रखना पड़ेगा। बाकी आप देख सकते हो कुछ कुछ लॉजिक है कि अच्छा एफ ही आएगा तो जनरली ये आएगा, उसको एकदम स्ट्रिक्टली फॉलो नहीं करना है, क्योंकि देखो कई जगह प्रूफ में वी एस नहीं हुआ, वो प्रूफ एस लगा खाली, डे में डेज लगा, वाई था तो वो चेंज नहीं हुआ, वो एस खाली जुड़ गया, लेकिन बाकी सब में जहां वाई था वो आई एस हो गया। तो ये फीलिंग धीरे धीरे आ जाती है, टेंशन नहीं लेने का, ठीक है, टेंशन नहीं बिल्कुल भी, टेंशन फ्री होके चीजों को पढ़ो, समझो, सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है क्या। चलो तो नेक्स्ट क्लास में अपन बात करेंगे, चलो इसी में अपन एक ज्ञान की बात कर लेते हैं, उसके बाद नेक्स्ट क्लास में अपन काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन पढ़ेंगे और चैप्टर की समाप्ति करेंगे, एक और लेक्चर इसके बाद। तो देखो रिकॉर्डिंग स्टार्ट है ना ऑलरेडी, तो सिर्फ एस लगाने का मतलब प्लूरल नहीं होता, जैसे मैथमेटिक्स ऑलरेडी यहां पर एस जुड़ा हुआ है, तो क्या ये प्लूरल है? नहीं भैया, ये तो नाम है ना मैथमेटिक्स, मैथ सब्जेक्ट जो है उसको नाम है, उसका नाम अपन क्या बोलते हैं, मैथमेटिक्स सब्जेक्ट है। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि एस लग गया तो मतलब वो प्लूरल, प्लूरल होगा। Are you getting my point? तो ऐसा दिमाग से निकाल दो, कई सारे बच्चों के रहता है एस लग गया मतलब भैया वो तो प्लूरल है, ना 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 भैया, ऐसा गवारपन नहीं करना है अपन को, अपन कैडेट्स हैं, यस और नो, तो ऐसा गवारपन नहीं करना है, समझदार बच्चे हैं। तो फिजिक्स, अरे भैया एस ऑलरेडी उसके नाम में ही है, वो आपने अलग से नहीं लगाया, ठीक है, और उस सब्जेक्ट का नाम है फिजिक्स, अब उसमें क्या सिंगुलर और क्या प्लूरल, वो तो नाम ही है एस। न्यूज, अब आप बोलोगे न्यू कुछ नहीं, न्यू तो एक अलग वर्ड हो गया ना, और न्यूज एक अलग वर्ड हो गया, न्यू में एस लगा के न्यूज़ नहीं बना दिए कि भैया एक एक कोई नया चीज़ लाए तो न्यू और बहुत सारे नए न्यूज़। ना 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 ना। न्यू न्यू होता है वो अलग, न्यूज़ नाम है। न्यूज़ किस चीज़ का नाम है? जो आपको खबरें मिलती हैं, खबर को अपन ने क्या बोल दिया? न्यूज़, एन ई डब्ल्यू एस। तो ये नाम में ही आता है एस, अलग से नहीं लगाया आपने। पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स के नाम में ही एस आ रहा है। इकोनॉमिक्स, एथिक्स, एथिक्स है कि नहीं आपके अंदर थोड़े बहुत, है कि टीचर आया तो भैया गुड मॉर्निंग विश करना है, ऐसा सुना होगा ना डायलॉग्स आपने, ठीक है। तो ethics, athletics, mechanics, progress, optics, ये सारे ऐसे वर्ड हैं जिसमें एस ऑलरेडी नाम में ही है, अलग से आपने एस नहीं लगाया। तो ये कोई सिंगुलर प्लूरल नहीं होते, ये सिर्फ़ नाम है, ये मैथमेटिक्स सब्जेक्ट का नाम है। Are you getting my point? चलो, और एक और बात कि कुछ नाम सिंगुलर एंड प्लूरल में सेम रहेंगे, चेंज होते ही नहीं है। जैसे एक मैंने आपको बताया पीपल, सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, पीपल पीपल ही रहेगा। वैसे ही deer, sheep, series, fish, jury, people, species, ये सारे ऐसे आपके नाउन हैं जो सिंगुलर हो चाहे प्लूरल, दोनों में सेम यही लगेगा। Are you getting my point? चमक गई सारी चीज़ें। तो अपन ने आज क्या पढ़ा? Singular and plural noun. Singular क्या होता है, प्लूरल क्या होता है, और फिर सारी चीज़ों का अपन ने देखा कौन सा हमें सिंगुलर में प्लूरल में कन्वर्ट करना है, एस लगाना है, ई एस लगाना है, वी एस लगाना है, आई एस लगाना है, ये नाम ही चेंज कर देना है, ओके। और किसमें नाम चेंज नहीं होते। एस लगाने का मतलब ऐसा नहीं होता है कि वो प्लूरल ही है। Are you getting my point? तो ये सारी बातें मैंने आज आपको बताई, ठीक है। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में आगे काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल नाउन करते हुए। तब तक के लिए हँसते रहो, मुस्कुराते रहो और देखते रहो सौरभ सर की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।